नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित और स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल AMIT GS CENTER में। दोस्तों आज से हम शुरू करने जा रहे हैं सामान्य ज्ञान डोज सीरीज़ को। तो आप लोग मेरे साथ इस सीरीज़ में जुड़े रहिएगा और इस सीरीज़ का पूरा लाभ उठाइएगा। बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं बनाऊंगा मैं, आप छोटी-छोटी वीडियोस रोज़ जो कि डोज के रूप में आपको मिलेगी, तो आप लोग मेरे साथ जुड़ के इस डोज का फ़ायदा उठाइएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग वीडियो शुरू करने से पहले एक काम करते हैं, फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर देते हैं ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, ठीक है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। आज का जो पहला प्रश्न है, वह औषधि कौन सी है जो दुश्चिंतता को कम करती है और शांति प्रदान करती है? तो कौन सी औषधि है? तो ये औषधि जो है दोस्तों ये है प्रशांतक, ठीक है। ये ऑप्शन नंबर वन यहाँ पे करेक्ट है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्न में से किसका प्रयोग संज्ञाहारी के रूप में किया जाता है? तो किसका प्रयोग किया जाता है संज्ञाहारी के रूप में? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो करेक्ट है, नाइट्रस ऑक्साइड का, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो करेक्ट है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, पीड़कनाशी के रूप में डीडीटी के प्रयोग की हानि है। हानि क्या है जो डीडीटी यूज करते हैं उसका? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो है प्रकृति में सरलता से निम्नीकरण नहीं होता है, ठीक है, बायोडिग्रेडेबल नहीं है ये, इसलिए इसका क्या होता है, ये खाद्य श्रृंखला के द्वारा एक जीव से दूसरे जीव में जाता रहता है जो कि हानिकारक होता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, दूध को दही में स्कंदित करने वाला एंजाइम है। दूध को दही में स्कंदित करने वाला एंजाइम है, कौन सा एंजाइम है दोस्तों? तो यहाँ जो राइट आंसर है रेनिन है, ठीक है, ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर करेक्ट है। रेनिन जो है दूध को दही में स्कंदित करता है और यह एक एंजाइम है, ठीक है। दोस्तों क्वेश्चंस बहुत ही सेलेक्टेड हैं जो कि आपके रेलवे के लिए, एसएससी के लिए और भी बाकी जितने भी एग्जाम्स हैं सबके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इन क्वेश्चंस को आप लोग नोट करते रहिएगा, पीडीएफ में Telegram channel पे दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड करके इनके नोट्स बनाते रहिएगा, ठीक है। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, पोर्टलैंड सीमेंट में जिप्सम मिलाने से मदद मिलती है। तो पोर्टलैंड सीमेंट में अगर हम जिप्सम मिलाते हैं तो क्यों मिलाते हैं? इसका कारण यह है कि जो जमने की क्षमता होती है वो धीमी हो जाती है, ठीक है। स्पीड जो है जमने की, सीमेंट की जमने की, तो वो धीमी हो जाती है। धीमे होने से क्या होता है, जब सीमेंट धीमे धीमे जमता है तो उसमें मजबूती ज़्यादा आती है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर फोर जो है वो करेक्ट हो जाएगा। सीमेंट की लागत, सॉरी यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। कौन सा? सीमेंट को जमने से रोकने में, ठीक है। क्या करता है? सीमेंट को जमने से रोकता है, यानी कि तेजी के साथ ना जम जाए उससे रोकता है, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, सीमेंट बनाने के लिए किसके मिश्रण को खूब तप्त किया जाता है? तो सीमेंट बनाने के लिए चूना पत्थर और मृत्तिका के जो मिश्रण होते हैं उनको खूब तप्त किया जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर टू जो है वो करेक्ट हो गया। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। शरीर के साथ संपर्क में स्पिरिट ठंडी अनुभूति देती है क्योंकि यह क्या है? ये अत्यंत वाष्पशील होती है। आपने स्पिरिट लगाते हुए देखा होगा डॉक्टर को, रुई भिगा के जब लगाता है इंजेक्शन लगाने के लिए तो तुरंत ही ये स्पिरिट जो है उड़ जाती है। ठीक है, वाष्प बन के उड़ जाती है। तो ये अत्यंत वाष्पशील, इसीलिए ठंडी अनुभूति देती है। ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। फोटोग्राफी प्लेटों में सिल्वर हैलाइड का प्रयोग किया जाता है क्योंकि वह, कौन सा ऑप्शन यहाँ पे सही होगा? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर टू जो है वो करेक्ट हो जाएगा। हाइपो सॉल्यूशन में विलेय होती है। ठीक है, इसीलिए सिल्वर हैलाइड का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, चाय के उद्दीपन प्रभाव के लिए निम्नलिखित में से किसकी भूमिका होती है? ठीक है, तो उद्दीपन प्रभाव यानी कि जब हम चाय पीते हैं तो क्या होता है, थोड़ी सी एनर्जी टाइप की हमको फील होती है ना, तो वो किसके कारण होती है? वो होती है एल्केलॉइड के कारण। ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर करेक्ट है। ठीक है, और एल्केलाइड कह सकते हैं कि एक तरीके का नशा है। ठीक है, क्या है? एक तरीके की नशा होती है। ठीक है, तो उसके कारण हमारे बॉडी में क्या एक उद्दीपन उत्पन्न हो जाता है। ठीक है, जिससे हम एनर्जी फील करते हैं। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। वनस्पति तेलों के हाइड्रोजनीकरण में निम्नलिखित में से किस प्रकार का उपयोग किया जाता है? सॉरी, किस उत्प्रेरक का उपयोग किया जाता है? तो किस उत्प्रेरक का उपयोग किया जाता है? तो किसका किया जाता है? ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, निकल का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, निकल का प्रयोग यहाँ पर किया जाता है। सबसे पहले क्या किया जाता है? वनस्पति तेल लिया जाता है। ठीक है, वनस्पति तेल और उसके साथ में हम लोग हाइड्रोजन को वहाँ से गुजारते हैं। ठीक है, और किसकी उपस्थिति में? निकिल की उपस्थिति में। और कितना टेम्परेचर होता है? 150 से 180 डिग्री सेल्सियस। ठीक है, तो क्या बनता है? तो वनस्पति घी बनती है। ठीक है, हाइड्रोजनीकरण के बाद। ठीक है ना, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। गोताखोरों के सांस लेने संबंधी क्रिया में उपयोग की जाने वाली गैस है। ठीक है, गैस पूछा गया है, कौन कौन सी गैस है? तो यहाँ पर कौन सा राइट आंसर होगा दोस्तों? तो यहाँ पर ऑक्सीजन और हीलियम होगा। ठीक है, कौन सा होगा? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर टू जो है वो करेक्ट हो जाएगा, ऑक्सीजन तथा हीलियम। यहाँ पर देखिए, यहाँ पे कैसे लिखा है ना, ये क्या होगा? ये गैस लिखा है। ठीक है, जाने वाली गैसें हैं, तो ऑक्सीजन तथा हीलियम है।
ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, हिरोशिमा और नागासाकी किन द्वीपों पर स्थित है? तो यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये, और कई बार पूछा भी जा चुका है। तो ये हिरोशिमा है और नागासाकी है, ये होन्शू और क्यूशू द्वीप द्वीपों पर स्थित है, ठीक है। ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न है, विशेषता औरतों में अरक्तता एक सामान्य स्वास्थ्य की समस्या है। भारत में अरक्तता के लिए निम्नलिखित में से किसकी बारंबार होने वाली हीनता एक कारण है? ठीक है, तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो आयरन जो है यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आयरन की कमी से औरतों में अरक्तता की समस्या उत्पन्न हो जाती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर करेक्ट है। अगला प्रश्न है, बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस बहुलक का इस्तेमाल किया जाता है? तो बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने के लिए केवलार का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर करेक्ट है, ठीक है। केवलार एक क्या है? बहुलक है। ओके, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, परमाणु नाभिक किसने खोजा था? तो परमाणु नाभिक किसने खोजा था दोस्तों? तो ये खोजा था रदरफोर्ड ने, ठीक है। कब खोजा था? 1911 ईस्वी में। ओके, चलिए अगला प्रश्न है, नाखून पॉलिश परिमार्जक में क्या रहता है? परिमार्जक मतलब होता है रिमूवर, ठीक है। क्या होता है? रिमूवर होता है। तो जो नेल पॉलिश होता है ना, इसको रिमूव करने के लिए कौन सा क्या वो लगाया जाता है, केमिकल लगाया जाता है? तो वो लगाया जाता है एसीटोन, ठीक है। ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, रासायनिक रूप से रेशम के रेशे हैं क्या होते हैं? ठीक है, रेशम के रेशे क्या होते हैं रासायनिक रूप से? तो ये होते हैं प्रोटीन, ठीक है। ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, प्रति ग्राम ईंधन द्वारा उचित ऊर्जा की दृष्टि से निम्न में से सर्वोत्तम ईंधन कौन सा है? तो निम्न में से सर्वोत्तम ईंधन है, सबसे ज़्यादा जो बेस्ट ईंधन है वो है हाइड्रोजन, ठीक है। इसके एक ग्राम हाइड्रोजन को अगर हम जलाते हैं तो कितनी एनर्जी उत्पन्न होती है? तो पंद्रह हजार जूल एनर्जी उत्पन्न होती है, ठीक है। कितनी? पंद्रह हजार जूल, ठीक है। पंद्रह हजार जूल ऊर्जा उत्पन्न होती है एक ग्राम हाइड्रोजन को जलाने पर, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, पेट्रोल की विस्फोटक रोधी गुणवत्ता बढ़ाने के लिए निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो है टेट्रा एथिल लेड, ठीक है। ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर करेक्ट है, ठीक। तो इसका जो सूत्र अगर देखें तो सूत्र क्या होता है? एथिल, टेट्रा एथिल है ना, two C two H five, और टेट्रा में हम फोर लगा देंगे यहाँ पर ना, और पी बी पीबी का ये हो गया, तो टेट्रा टेट्रा एथिल लेड बन गया, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, आखिरी प्रश्न है आज का। पेट्रोल से लगी आग को बुझाने में जल प्रभावी नहीं होता है क्योंकि, क्यों ऐसा क्यों होता है? तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि पेट्रोल जो है जल के ऊपर परत बना लेता है, ठीक है, और पेट्रोल ऊपर जलता रहता है, पानी नीचे रहता है, ठीक है, इसलिए जो पेट्रोल है वो जलता रहता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।